नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज हम जानेंगे तीन ऐसे संकेतों के बारे में जो बताते हैं कि शक्तियाँ आपकी परीक्षा ले रही हैं। बिल्कुल जिस भी देवी देवता या फिर जिस भी दिव्य शक्ति की आप पूजा पाठ करते हैं वह शक्ति आपकी परीक्षा ज़रूर लेती है, क्योंकि जब आप किसी शक्ति को धारण करने से पहले, बुलाने से पहले ही अपने मन में इच्छाएँ रख लेते हो तो ऐसी स्थिति में शक्तियाँ भी आपकी परीक्षा लेती हैं कि आप उस शक्ति के लायक हो भी या नहीं। जो दिव्य शक्ति आपको मिलने वाली है, क्या आप उसे संभाल सकते हैं या नहीं, आप उसका गलत इस्तेमाल करेंगे या नहीं, तो यह सब कुछ शक्तियाँ देखती हैं आपकी पूजा पाठ में। आपने देखा होगा कि जब आप किसी साधना को करते हैं तो बहुत ही कुछ ऐसे अनुभव आपके साथ में होते हैं जिसकी वजह से आपकी पूजा अधूरी रह जाती है या तो आपका मन ही टूट जाता है। बिल्कुल सबसे पहला संकेत तो यही है कि पूजा करते करते अचानक ही आपको ऐसा लगेगा कि जैसे बस बहुत हो चुका है, अब आपका मन ही नहीं है। तो इस तरह से साधना के बीच में, पूजा पाठ के बीच में आपका मन बार बार टूटने लग जाएगा, ठीक है। तो ऐसा होता है, लेकिन कुछ दिन होता है। जैसे आप शुरुआत में पूजा पाठ कर रहे हैं, नवरात्रि पूजा आप कर रहे हैं, तो दो से तीन दिन तो आप बिल्कुल पूजा करोगे, ठीक है, सुबह शाम पूजा करोगे। लेकिन जब तीन से चार दिन बीत जाते हैं तो आपका विश्वास कमज़ोर हो जाता है। क्यों? क्योंकि आपको अनुभव नहीं हुआ। इसकी वजह से विश्वास कमज़ोर होता है तो आप समय पर उठ नहीं पाते हो, समय पर पूजा नहीं कर पाते हो। अगर आप पहले दस माला मंत्र जप करते थे तो फिर पाँच करने लग जाते हो, दो करने लग जाते हो, तो मंत्र जप की संख्या को भी कम कर देते हो और पूजा के समय को भी बदल देते हो, जिसकी वजह से आपकी जो पूजा पाठ है वो विफल हो जाती है, वो स्वीकार नहीं हो पाती। तो अगर आपके साथ ऐसा होता है कि आपका बार बार पूजा से मन टूटता है और फिर जुड़ जाता है, ठीक है, शक्ति आपको दर्शन देगी। देखिए, जब आपका पूजा से मन टूटेगा तब भी शक्ति आपको दर्शन देती है, तब भी आपको सपने में दर्शन होंगे। ऐसा ये नहीं है कि हर समय आपको ऐसा लगेगा कि मैं मुझे पूजा ही नहीं करनी है, नहीं। आप लोग पूजा पाठ में बैठोगे, पूजा पाठ में बैठते ही कुछ समय आप पूजा करोगे, अचानक ही आपके मन में ख्याल आएंगे इधर उधर के, आपका मन भंगित होने लग जाता है, आपका मन विचारों से भर जाता है। तो कोई पॉजिटिव विचार तो कभी नेगेटिव विचार। बहुत बार ऐसा होगा कि आप बैठ ही नहीं पाओगे, आपका मन ही नहीं लगेगा पूजा में और आप पूजा छोड़कर चले जाओगे। उसके बाद फिर कुछ समय बाद आपका पूजा का मन भी करने लग जाएगा। तो इस तरह से अगर आपके साथ में पूजा में बार बार होता है तो यह संकेत है कि शक्ति आपकी परीक्षा ले रही है। बहुत बार ऐसा होता है कि जब हम पूजा पाठ करते हैं, दूसरे संकेत की हम बात कर रहे हैं, अब जब हम पूजा पाठ करते हैं, मान लीजिए हम सुबह चार बजे पूजा पाठ कर रहे हैं या पाँच बजे कर रहे हैं, तो हम जब भी पूजा पाठ करने बैठेंगे हमें आलस आना शुरू हो जाएगा।
पूजा पाठ के समय पर आलस आएगा, पूजा पाठ के समय पर कुछ ऐसे काम आप लोगों के निकल के आएंगे जो आपके लिए करने बहुत ज़रूरी हो जाते हैं, या फिर आपके शरीर में दर्द बनेगा, बैठ नहीं पाओगे, पूजा में नहीं बैठ पाओगे और वह दर्द बनेगा। जैसे पूजा में बैठे हो, शरीर भारी हो गया, कंधे भारी हो गए, सर भारी हो गया, और जब पूजा से उठ जाते हो तो आपका शरीर फिर स्वस्थ हो जाता है। तो इस तरह से अनुभव अगर आपके साथ में होते हैं तो यह भी शक्तियों की परीक्षाओं के ही संकेत होते हैं। बहुत बार काफ़ी व्यक्ति सोचते हैं कि ये साधना, जो साधना आप लोगों को दी जाती है, उस साधना से सभी को फ़ायदा हुआ, सभी को अनुभव हुए, आपको क्यों नहीं हुए? आप अगर माँ की पूजा कर रहे हैं तो आपको अनुभव क्यों नहीं हुए? तो यह भी एक परीक्षा होती है, ठीक है। मान लीजिए अगर आज आपने पूजा की, आज अनुभव नहीं हुआ तो कल होगा, कल नहीं हुआ तो परसों होगा, तब नहीं हुआ तो महीने बाद, साल बाद, जब तक अनुभव नहीं होगा आप लोग पूजा पाठ में जुटे रहोगे। लेकिन ऐसा करने से आपका विश्वास कमज़ोर हो जाता है, क्योंकि कोई भी व्यक्ति है उसके जो अंदर की परख है, ठीक है, तरस होती है जो व्यक्ति के अंदर, वो एक सीमा तक होती है, ठीक है। सहनशीलता व्यक्ति के अंदर है, एक सीमा तक होती है। तो ऐसी शक्तियाँ भी आपकी सहनशीलता को परखती हैं कि अगर मैं इसे दर्शन ना दूं क्या तब भी यह मुझ मेरी पूजा पाठ करेगा या नहीं करेगा। तो इसी तरह से शक्तियाँ आपके मन को परखती हैं, आपकी सहनशीलता को परखती हैं, ठीक है। ऐसे ही जब आप पूजा पाठ करने जाते हो, आपको क्रोध आ जाएगा, आपके कोई पारिवारिक सदस्य या घर के सदस्य आपको कुछ ऐसी बात बोल देते हैं शुरुआत में कि जो आप पूजा की शुरुआत में ही कि आप लोग पूजा पे बैठोगे और आपको क्रोध आएगा उस बात से, ठीक है। जानबूझकर कोई आपके घर में जैसे आपका भाई है या फिर बहन है या फिर माता पिता हैं या फिर आपकी पत्नी है या फिर कोई भी पारिवारिक सदस्य है जो पूजा से पहले आपको कोई सी बात पर टोक लगा देता है, जिसकी वजह से अगर आपको क्रोध आ जाता है, फिर आप उनसे चिल्लाकर बात करने लग जाते हो, तो यहाँ भी शक्तियाँ आपकी सहनशीलता को परखती हैं। वो जानबूझकर ऐसा करती हैं ताकि आपको क्रोध आए। वो आपके क्रोध को देखती हैं कि क्या आप इन बातों को सहन कर भी पाते हो या नहीं, आपके अंदर सहनशीलता कितनी है। तो ये शक्तियाँ इन सभी बातों को भी देखती हैं कि देखिए, अच्छा और बुरा समय सभी के साथ चलता रहता है। बहुत बार ऐसा होता है कि हम पूजा पाठ कर रहे होते हैं, रोते रहते हैं, अपने दुखों को शक्तियों के आगे बताते रहते हैं, लेकिन शक्तियों के आगे दुख बताने से आपका मन हल्का हो जाता है। पूजा में बैठे हुए हो, रोते रहते हो, तो इस तरह से आपका मन हल्का हो जाता है। तो इस तरह के जो संकेत होते हैं ये आप बताते हैं कि आपकी परीक्षा चल रही है, शक्ति आपके साथ तो है लेकिन आपकी परीक्षा अभी चल रही है। दूसरी बात, परीक्षा अधिकतर उन्हीं व्यक्तियों के साथ होती है जो शक्तियों से अनुभव मांगते हैं, जो शक्तियों से परिणाम मांगते हैं। जैसे आप पूजा करते हो, पूजा करते समय आप भी मांगते हो कि मुझे अनुभव होना चाहिए, मुझे कुछ पता लगना चाहिए कि मेरे पास कोई शक्ति है या नहीं है, ठीक है, मुझे इस मंत्र की शक्ति का जो अनुभव है वो लेना है। तो जब आपके मन में इस तरह के सवाल रहते हैं तो शक्तियाँ भी तो आपकी परीक्षा लेंगी, शक्तियाँ भी तो आपको सपने में एक से एक चीज़ दिखाएंगी। आपको सपने में अच्छे सपने भी आएंगे, बुरे भी आएंगे, ठीक है। अच्छे और बुरे दोनों तरह से सपने आएंगे आपको, गंदे सपने भी आएंगे, अच्छे भी आएंगे। पूजा पाठ में अगर आप शक्तियों से अनुभव मांगते हो तो शक्तियाँ भी आपकी परीक्षा लेती हैं, ठीक है। वो भी देखती हैं कि क्या आप इसके लायक हो या नहीं हो। तो इसीलिए अधिकतर उन्हीं व्यक्तियों की जो परीक्षा है वो होती है जो अनुभव मांगते हैं शक्तियों से, जो प्रेम भाव से भक्ति करते रहते हैं उनकी क्या परीक्षा होनी है। परीक्षा बेशक आपकी होती रहे। बहुत बार ऐसा होगा कि आप कोई शक्ति को इच्छा बोल देते हैं कि आपके मन में कोई इच्छा है, आपने वो शक्ति के आगे रख दी, मान लीजिए वो इच्छा आपकी कुछ समय तक पूरी ना हो और उसके पूरे होने का समय आ भी जाए, वो फिर भी ना हो, ठीक है, तो कुछ दिन बाद हो। तो ऐसा भी शक्तियाँ करते हैं कि आपकी कोई इच्छा है जो पूरी होने वाली है लेकिन वह फिर लेट हो जाती है। वो आपकी मन को, आपकी इच्छा को परखती है कि आप अपने दुख को सबसे पहले किसे बताना पसंद करते हो, आप अपने दुख को सबसे पहले किसके साथ साझा करते हो। जब व्यक्ति तो ऐसे होते हैं जो अपने दुख को किसी को बताते ही नहीं है, वो केवल पूजा पाठ के समय ही अपने दुखों को शक्तियों के साथ साझा करना पसंद करते हैं। उन्हीं व्यक्तियों की परीक्षाएं सफल होती हैं। और दूसरी बात, बहुत बार हमारे घर में ही परेशानियां हो जाती हैं। शक्ति आपको बीमारी नहीं देगी, शक्ति परीक्षा के दौरान आपको घर से रोड तक नहीं लेकर आएगी। आपके काम धंधे बंद हो गए, क्या ये परीक्षा है? नहीं, ये नकारात्मकता है, ये घर में बुरी शक्ति का प्रवेश है। आपके शरीर में कोई शक्ति आ रही है, आपको आभास हो रही है, लेकिन वह खुलकर नहीं आ रही और आपका शरीर बीमारियों से जूझ रहा है, आपके काम धंधे रुक चुके हैं। क्या ये परीक्षा है? बिल्कुल भी नहीं। कोई भी शक्ति हो, कोई भी दिव्य शक्ति हो, वह आपकी मानसिक रूप से परीक्षा लेती है, ना कि आपके शरीर के साथ खिलवाड़ करके वो आपके शरीर में बीमारियां नहीं लगाएगी, वो आपके व्यापार को बंद नहीं करेगी। वह शक्ति आई है तो वह खुल कर आएगी, वह ऐसे परेशान नहीं करेगी। कोई भी दिव्य शक्ति आपको परेशान नहीं करती, ये सब नकारात्मकता की वजह से होता है। बहुत बार ऐसा होता है कि आपके साथ में कोई शक्ति है लेकिन आपके घर में नकारात्मकता भी है, तो वह नकारात्मकता अपना काम करेगी, पॉजिटिव शक्ति अपना काम करेगी। लेकिन आप तो एक इंसान हो, आप तो एक व्यक्ति हो, तो आपके शरीर पर तो दोनों इफेक्ट आएंगे, अच्छे काम भी होंगे आपके साथ, बुरे काम भी होंगे, लेकिन नकारात्मकता को दूर करना पड़ेगा, तब जाकर वह शक्ति पूर्ण रूप से आपके साथ चल पाती है। ऐसा ना हो कि आप लोग परीक्षा के सोच सोच कर कोई बुरी शक्ति ही आपके घर में बैठी हुई हो और आपके काम धंधों को, व्यापार को, शरीर में बीमारियां, शक्तियों का आना और सब कामों को रोक कर बैठी हुई हो। के घर के जो देवी देवता हैं वो नाराज़ हो जाते हैं ऐसे समय में जब कोई नेगेटिव शक्ति घर में प्रवेश कर जाती है, कोई गंदी शक्ति घर में प्रवेश कर जाती है। तो इस तरह से अगर आपके साथ भी हो रहा है तो आपको ज़रूर अपनी चेकिंग करानी चाहिए। हमारे पास पहले भी ऐसे बहुत से साधक आए हैं जिनके साथ ये समस्याएं पहले हुई हैं, लेकिन जैसे ही उनको समस्या के बारे में बताया गया, उनकी समस्या देखकर कि क्या उन्हें समस्या है, कैसे हुई है, उस समस्या का समाधान क्या है। तो जब उन्होंने वो समाधान किया तो आज वह खुश हैं। अगर आपके साथ भी कोई समस्या है आपके जीवन में, आपके घर में, तो आप हमसे बात कर सकते हैं। बात करने के लिए व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पर दिया हुआ है।